Hello and welcome back to our channel friends. आज के इस वीडियो में हम लोग जाने वाले हैं jawaharlal nehru planetarium. अगर आप bengaluru में रहते हो या bengaluru घूमने आए हो then this is a must visit place for you. Video के एंड तक बने रहे। इस वीडियो में मैं आपको सारी डिटेल्स शेयर करने वाली हूँ, जैसे कि टिकट प्राइसेस क्या होने वाले हैं, शो टाइमिंग्स क्या होने वाला है, अंदर आप क्या क्या एक्टिविटीज़ कर सकते हो, कब आ सकते हो, which is the perfect day for you to come. तो चलिए अंदर जाने से पहले बाहर का मैं आपको दिखा दूं। जस्ट इसके सामने आपको मिलेगा Indira Gandhi fountain, musical fountain है ये। ओके, ये भी बहुत अच्छा फाउंटेन है, इसका भी वीडियो आगे शायद मैं बना सकती हूँ। ऑलराइट, और जस्ट उसी के सामने है ये planetarium, एंड planetarium के गेट पर ही आपको शो टाइमिंग्स एंड शो के प्राइजेस डिटेल्स ये सारा दिया गया है। ऑलराइट, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो और आप बुक माई शो से भी बुक कर सकते हो। तो चलिए हम लोग अंदर चलते हैं अभी और आ, अंदर जाकर दूसरी डिटेल्स डिस्कस करते हैं। यहाँ पे पार्किंग एरिया में छोटा सा प्ले एरिया दिया गया है बच्चों के लिए, और उसके अलावा यहाँ पे है एक छोटी सी शॉप जहाँ पे आप खरीद सकते हो कुछ science से related gadgets and books. Alright, छोटी सी दुकान है, हम अंदर नहीं जाने वाले। Okay, this is just for your information. तो चलिए अभी हम जा रहे हैं tickets बुक करने के लिए। ये जो आप आ, लोग देख सकते हो जो यहाँ पे लाइन लगा कर खड़े हैं, these all are here for buying the tickets. ये sunday का दिन था जब हम गए थे यहाँ पे, और आप रश देख सकते हो कितने सारे जन हैं। तीन बजकर चालीस मिनट पर हम पहुँचे थे planetarium, और तीन बजकर चालीस मिनट पे लाइन इतनी बड़ी है और हमें ऑलमोस्ट 200 जन के बाद जाना पड़ा था। यहाँ पे कुछ और डिटेल्स दिए गए हैं, जैसे कि आपको अंदर science park मिलने वाला है जहाँ पे आप एक घंटा स्पेंड कर सकते हो, एग्जीबिशन हॉल में 15 मिनट, वेइंग मशीन पे 5 मिनट, sky theatre भी अंदर है, ओके, जिसका 45 मिनट्स। इन, इन सारों का टिकट मिलाकर आपको यहाँ पे बाहर खरीदना होता है। ऑल राइट, तो और भी स्पेशल डिटेल्स यहाँ पे दिए गए हैं, आप इसको वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो। रश देखिएगा आप, ओके, लाइन से अंदर लग के आपको ये वाले रूम में आके tickets परचेज करना होता है। इस रूम के अंदर भी बहुत सारी भीड़ जमी थी। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पर है science park. Science park भी हम लोग आगे वीडियो में जाकर एक्सप्लोर करेंगे। तो चलिए हम लोग वापस आ चुके हैं टिकट काउंटर्स के तरफ, और यहाँ पे है नंदिनी मिल्क पार्लर। आप यहाँ से कुछ भी स्नैक्स खरीद कर खा सकते हो, कि जैसे कि आइसक्रीम्स, नंदिनी की मिठाई वगैरह वगैरह। यहाँ पे आपको बहुत अच्छी पार्किंग स्पेस भी दी गई है, आप अपनी टू व्हीलर फोर व्हीलर आराम से पार्क कर सकते हो अगर आप अपनी प्राइवेट गाड़ी से आ रहे हो। लेफ्ट हैंड साइड आपको यहाँ पे नंदिनी पार्लर है, राइट हैंड साइड आपको टिकट काउंटर है और यहाँ पे है टिकट काउंटर का रश, तो हम भी खड़े हैं इस रश में। अगर आपको रश अवॉइड करना है तो प्लीज़ आप book my show dot com से बुक कर लीजिए। Forty rupees thirty rupees extra लगेंगे आपको प्रोसेसिंग फ़ीस, मगर आपको ये वाले लाइन में खड़ना नहीं पड़ेगा। हम आए थे चार बजे, हमें टिकट मिली है छः बजे की शो की। हमें लग रहा था कि हमें चार बजे के शो को मिल जाएगी, but it is not that case. अगर आप specially Saturday Sunday holidays weekend में आ रहे हो देन आप इन एडवांस tickets बुक कर लीजिए। टिकट प्राइसेस आपने देखा है seventy five rupees for adult and fifty rupees पर चाइल्ड टिकट। तो हमें लगा one seventy five rupees in total. और अब हम आ चुके हैं science park की तरफ, science park एक्सप्लोर करने के लिए। अगर आप बच्चों के साथ ट्रैवलिंग कर रहे हो तो ट्रस्ट मी, बच्चों को ये जगह बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, बिकॉज उनको इंटरैक्टिव टॉयज़ जैसे यहाँ पे दिख रहा है। ऑल राइट, वो यहाँ पे खेल सकते हैं, टाइम स्पेंड कर सकते हैं, एक्टिविटीज़ ऑन देयर ओन कर सकते हैं। ऑल राइट, ये सारा जो हम अपने बचपन में फिजिक्स टेक्स्ट बुक्स में पढ़ते थे वो वाले एक्टिविटीज़ यहाँ पे है। यहाँ पे देखिए ये पुली वाला भी है, ओके, जहाँ पे आपको अपने आप को ऊपर लिफ्ट करना होता है। All these activities are so fun and the child will also learn something from here. आप खुद भी ये एक्टिविटीज़ ट्राई कर सकते हो, नॉट नेसेसरी सिर्फ बच्चे ही एक्टिविटीज़ करें, आप भी कर सकते हो। एंड एक टिप याद रखिएगा, अगर आप यहाँ पे जाना चाहते हो और bangalore में ही रहते हो then I would suggest please do not go on the weekends and on the holidays, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा रश होता है। टिकट खरीदने के लिए आपको लाइन मिलेगी एंड एक्टिविटीज़ करने के लिए भी नंबर लगाकर खड़ना पड़ेगा। To avoid all this please go on a weekday. और एक बात मैं आपको बता दूँ, ये planetarium में आपको दो चीज़ें मोस्टली मिलेगी, एक तो है science park और दूसरा है sky theatre. और अगर आप sky theatre नहीं जाना चाहते तो आप यहाँ पे फ्री में आकर बच्चों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हो, क्योंकि ये जो भी science park है ये आपको टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है। और यहाँ पे पार्किंग की भी कोई फीस नहीं है, फ्री ऑफ पार्किंग है। तो आप अब आ सकते हो गाड़ी में, गाड़ी पार्क कर सकते हो, बच्चों के साथ यहाँ पे फोटोज़ वोटोज़ खिंचवा सकते हो, ये सारी चीज़ें एक्सप्लोर कर सकते हो एंड वापस घर जा सकते हो। और यहाँ पे है एक वेइंग मशीन। ओके, आपको पता ही है हर प्लैनेट पे आपका वेट डिफरेंट होता है, तो ये वाली वेइंग मशीन पे आप मार्स और अर्थ पे आपका क्या वेट है कैलकुलेट कर सकते हो। जहाँ पे भी ये वेइंग मशीन नीचे झुक गई वहाँ पे जो रीडिंग दी गई है वो रीडिंग है आपका वेट। आप देख सकते हो एक तरफ है मार्स लिखा हुआ, एक तरफ है अर्थ लिखा हुआ, और यहाँ से आपको चलकर जाना होता है। तो चलिए और एक बात मैं आपको याद दिला दूं, अगर आप bangalore में आपने पढ़ाई की है, अपनी स्कूल एजुकेशन की है, तो आपको स्कूल से एजुकेशनल ट्रिप के नाम पे planetarium तो ज़रूर लेकर गए होंगे। याद कीजिए अपने बचपन के वो दिन और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कौन-कौन गए थे अपने स्कूल के ट्रिप से यहाँ पे। यहाँ पे देखिए रॉकेट का मॉडल भी बना हुआ मिल जाएगा आपको। और आई टेल यू, बच्चे यहाँ पे बिल्कुल नहीं थकने वाले, आप थक जाओगे मगर बच्चे they will never stop after coming over here. And यहाँ पे देखिए ऐसे टाइप के कुछ एनामॉर्फिक इमेजेस आपको मिलेंगे। ओके, दूर से देखो तो ब्लर दिखेंगे और नज़दीक ऐसे आ, आड़ा आड़ा जाकर देखो तो आपको you know ये इमेज एकदम क्लियर दिखने वाली है। ऐसे टाइप के भी आपको कई सारे देखने मिलेंगे। तो ये था science park और science park के दूसरे तरफ है हमारा sky theatre. तो चलिए वीडियो में बने रहे, sky theatre के अंदर भी मैं आपको दिखाने वाली हूँ। sky theatre की ये साइड भी बहुत ही ज़्यादा पार्किंग है। sky theatre के अंदर आप कुछ भी खाने पीने की चीज़ें नहीं लेकर जा सकते। यहाँ पे अंडर थ्री इयर्स के बच्चे भी नहीं जा सकते क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा आवाज़ करेंगे, आवाज़ से डिस्ट्रैक्शन होती है। यहाँ पे chandrayaan 3 का भी लाइव टेलीकास्ट चल रहा था, उसी का वीडियोस यहाँ पे प्ले हो रहा था। अंदर ये है एग्जीबिशन सेंटर और राइट एग्जीबिशन सेंटर में भी आपको पाँच से दस मिनट लगने वाले हैं अगर आप ये सब देखना पसंद करते हो तो। यहाँ पे दो थिएटर्स मिल जाएंगे, okay, on the opposite sides. तो हम जा रहे हैं एक दूसरे वाले थिएटर में। People inside will definitely guide you. Ticket लेने के बाद अगर आपको नहीं समझ आ रहा कौन से थिएटर में जाना है, क्या करना है, तो you will be properly guided. Tickets पे सीट नंबर्स भी आपके मेंशन होते हैं, तो आप आराम से उस हिसाब से अपनी सीट्स पर बैठ सकते हो, धक्का मुक्की कुछ नहीं होगी यहाँ पे। और एक बात, sky theatre के अंदर बिल्कुल भी मोबाइल यूज़ करना नॉट अलाउड है। ये बस शुरुआत है, इसलिए मैंने सोचा थोड़ा बहुत वीडियो तो चलता ही है, तो इसलिए मैंने आपके लिए थोड़ा सा वीडियो बना ही लिया।
This was pretty much our universe until the dawn of the 20th century. Powerful telescopes of the 20th century improved our vision to include.
और बस ये 45 मिनट्स का शो कैसे इतना जल्दी ख़त्म हो गया पता ही नहीं चला। Yes, it was really very good, a different type of experience था। अगर आप यहाँ पे जा चुके हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपको sky theatre कैसे लगा, बच्चों ने, अगर आपके बच्चे हैं, बच्चों ने कैसे एंजॉय किया। मेरे बच्चों ने तो बहुत ही ज़्यादा एंजॉय किया, बहुत ही यूनिक एक्सपीरियंस रहा उनके लिए। तो इस वाले वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। Until then bye bye.